सब्सक्राइब करो Art Balaghat चैनल को और प्रेस करो इस बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विक्की, आप देख रहे हैं Art Balaghat. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to create professional logo in Photoshop C S three Hindi. तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि एक प्रोफेशनल लोगो अलग-अलग डिज़ाइन से बिल्कुल बेसिक है, एडवांस भी है थोड़ा, लेकिन बेसिक तरीके से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ये लोगो इलस्ट्रेटर में ज़्यादा अच्छे से बनाया जाता है, लेकिन हम लोग करते हैं Photoshop में वर्क। तो मैं चाहता हूं कि Photoshop में भी आप वर्क करके पैसे कमा सकें और भी सारी चीज़ों का उपयोग कर सकेंगे। तो आपको एक प्रोफेशनल लोगो बनाने का तरीका और बना के मैं आपको मैनुअली तरीके से दिखाऊंगा। तो मैं इसमें अगर आप बोले तो दूसरे किसी सॉफ्टवेयर में भी मैं सिखा सकता हूं, लेकिन अभी फ़िलहाल मैं एडोब Photoshop सी एस थ्री का उपयोग इसमें करना चाह रहा हूँ, जो कि बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है। लगभग सारे काम इसमें मैं कर लेता हूँ हेवी सॉफ्टवेयर के बजाय। तो सबसे पहले मैंने Photoshop ओपन कर लिया है। यहाँ की जितनी भी चीज़ें रहती है मैं पहले कट कर लेता हूँ और यहाँ से विंडो में जाके लेयर का बटन सिर्फ लेके आऊँगा, क्योंकि मुझे जहाँ तक नॉलेज है तो लेयर में बहुत सारे हमारे काम होते हैं और नॉर्मली Photoshop लेयर से ज़्यादातर यूज़ होता है, तो लेयर का उपयोग मैं ज़्यादा करता हूँ। और फिर देखेंगे अब हम यहाँ से शुरुआत करने वाले हैं। तो बिल्कुल बेसिक से सिखाऊंगा मैं आपको एडवांस तक के। तो बेसिक ये है कि ये चीज़ मैं दिखाऊंगा स्क्रीन में, मैं कोई जूम आउट जूम इन नहीं करता, वीडियो कट आउट पर इधर उधर नहीं करता कट पट। तो क्या है, मैं पूरी फुल्ली चीज़ दिखाता हूँ जो मैं मैनुअली करता हूँ। तो यहाँ देखेंगे फाइल का बटन है, यहाँ अगर देखेंगे तो आपको कंट्रोल एन का बटन दिख जाएगा। तो कंट्रोल न्यू का बटन दबाएंगे, कीबोर्ड से कंट्रोल एन दबाएंगे या न्यू में क्लिक करेंगे तो कस्टम शेप आ गया। अब यहाँ पे कौन सा शेप चाहते हैं ये नहीं पता मेरे को। यहाँ पर देखेंगे एक पॉपअप सा ओपन हो चुका है और इस पॉपअप में कुछ इंस्ट्रक्शन है। देखेंगे इस पॉपअप में कुछ इंस्ट्रक्शन है कि यहाँ पे इमेज का साइज कितने कितने साइज का फोटो आप ले रहे हैं वो दिखाएगा। यहाँ पे दिखा देगा आपका size, default size, USA paper दिखा देगा। और ये दुनिया भर की चीज़ें, वेब डिजाइनिंग से लेके मोबाइल डिवाइस और कस्टम, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे अपन लेना चाहते हैं फोटो में वर्क करते हैं हम लोग, तो फोटो लेंगे। फिर यहाँ पे लैंडस्केप आठ बाई बारह है, दस है, तो यहाँ पर मैं आठ बाई बारह करूँगा और ओके कर दूंगा। ठीक है, ये बारह करके ओके कर दिया, ये चीज़ आ गई। अब मैं यहाँ पे एक छोटा सा चीज़ करने वाला हूँ, ग्रिड। तो कीबोर्ड से बटन दबाएंगे, यहाँ पे डबल डॉट वाला, डबल डैश है ऊपर में, ये वाला बटन दबाएंगे। तो अभी मैं यहाँ पे शो कर रहा होगा यहाँ पर आपको कि ये वाली बटन दबाना है कीबोर्ड से, तो ये चीज़ आ जाएगी। अगर नहीं आती है आप व्यू में जाएंगे, शो में जाएंगे और यहाँ ग्रिड में क्लिक कर देंगे तो ये चीज़ आ जाएगी। <clears throat> ये चीज़ हो गई। अब मैंने कस्टम शेप के बारे में बताया, पिछला वीडियो अगर नहीं देखा होगा आपने तो देख लीजिए, कस्टम शेप के बारे में बताया। अभी देखेंगे यहाँ पे कस्टम शेप ये है, ठीक है। शेप कैसे बनाना है, क्या क्रिएट करना होता है, तो मैं यहाँ पे पोलियान टूल का उपयोग करने वाला हूँ। तो पोलियान टूल का उपयोग करने के बाद देखेंगे यहाँ पर कुछ चीज़ें डिफ़ॉल्ट होगी, यहाँ पर ये चीज़ ऐसी होगी। इसकी सेटिंग पहले देखेंगे आप लोग ध्यानपूर्वक, मैं बार बार बताने की कोशिश पूरी करता हूँ। ये वाली सेटिंग देखेंगे। अब इस सेटिंग में मैं बदलाव करना चाहता हूँ। यहाँ पाँच है तो यहाँ करूँगा मैं चार, ठीक है।
और यहाँ पे एक कर्सर सा बना हुआ है, यहाँ क्लिक करूँगा मैं और देखेंगे यहाँ पे लिखा है स्मूथ कॉर्नर, तो यहाँ स्मूथ कॉर्नर में भी क्लिक करूँगा और स्टार्स ये भी लिखा है, तो स्मूथ कॉर्नर को हटा देता हूँ। चलो यहाँ पे स्टार में क्लिक कर दूंगा और स्मूथ इंडेक्स में क्लिक कर दूंगा, तो यहाँ पर भी मैं क्लिक कर दूंगा, ये सेटिंग देख लेंगे आप। उसके बाद में ख़त्म हो गया मेरा काम, ये देखेंगे आप, ठीक है। ये लोगो बनना चालू हो चुका है, यहाँ से ये क्रिएटिंग चालू हो गई हमारी। तो यू का बटन दबा के अब मैं यहाँ क्रिएट कर लेता हूँ। क्या क्रिएट कर लूँ, यहाँ से मैं क्रॉप करता हूँ इतना इसको, और ये क्रिएट कर लिया मैंने, ठीक है, इतना बड़ा मैंने क्रिएट कर लिया। अब मैंने क्रिएट तो कर लिया ये चीज़, लेकिन अब मैं इसको थोड़ा सेट करूँ, देखेंगे जैसे, और इधर व्यू में क्लिक करेंगे और यहाँ देखेंगे एक दो तीन चार, ये चारों चीज़ चालू होना अनिवार्य है। इसको भी चालू कर देता हूँ, देखेंगे ये वाली सेटिंग मिलाना आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए। ये भी चालू होना, ये भी चालू होना, ये चालू होना और ये भी चालू होना, ये पूरी चीज़ें लॉक ग्रिड ये सब कुछ चालू होना चाहिए। ये चालू हो जाने के बाद में आपका हो गया चालू करके ये बन चुका है। जैसे ही आपने ऐसा एक क्रॉप खींचा इधर पे, ये इधर पे नया लेयर बन चुका है। ध्यानपूर्वक देखेंगे बिल्कुल बेसिक है और बिल्कुल मज़ा आ जाता है, यानी चीज़ें हैं उस हिसाब से जिस हिसाब से हमको वर्क करना होता है। ये हो गया हमारा। अब मैं क्या करूँगा, इस टूल को यहीं रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, कुछ नहीं है। अब मैं इसको डुप्लीकेट करूँगा तो यहाँ से कर सकता हूँ, या फिर इसका शॉर्टकट है कीबोर्ड से कंट्रोल जे का बटन दबाएंगे आप तो ये कॉपी हो जाएगा, ठीक है। ये कॉपी हो गया, देख सकते हैं, देखो ये कॉपी हुआ। लेकिन अगर आपको कीबोर्ड से नहीं दबाना है तो यहाँ पे राइट क्लिक कर, लेफ्ट क्लिक करेंगे और यहाँ डुप्लीकेट लेयर में क्लिक करके ओके कर लेंगे तो ये सेम बन जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा रोटेट करना चाहता हूँ, तो ये जो है ये देखेंगे यहाँ पर ये वाली लाइन जो आ रही है, ये टच, ये वाली चीज़ जो आ रही है ना, ये वाली चीज़ को आपको यहाँ से सो क्लिक करना पड़ता है। अब मैं यहाँ से इसको उठाऊंगा, ये वाला डॉट को ध्यानपूर्वक देखेंगे, कोई भी चीज़ इतनी ज़्यादा कठिन नहीं होती। ये यहाँ उठा के लेके आऊँगा और यहाँ पे एक ऑप्शन है, देखो यहाँ पे रोटेट का, तो मैं 45 डिग्री इसको टर्न कर दूंगा और मैं इंटर कर दूंगा यहाँ पर कीबोर्ड से या फिर यहाँ राइट क्लिक, ठीक है, कन्फर्म कर लूँगा। अब ये चीज़ हो गई। अब ये दो टूल है, ये पहला है तो इसको नंबर एक डाल देते हैं, चलो नहीं ये नंबर एक ही है, नंबर दो ही है, ठीक है। अब यहाँ पे रीनेम नहीं हो रहा है, बाकी ठीक है। डबल क्लिक में नंबर एक और ये नंबर दो, ठीक है। डबल क्लिक करने के बाद चेंज कर सकते हैं। ये चीज़ तो कर लिया मैंने, लेकिन अब क्या करूँगा मैं यहाँ पे इसको बंद करूँगा और देखेंगे ये बंद कर दिया, आंख बंद किया। अब देखेंगे आंख बंद करने के बाद यहाँ पे एक शेप बना हुआ है छोटा सा, इसमें कंट्रोल का बटन प्रेस करूँगा, कंट्रोल का बटन दबा के रखूंगा और इसमें राइट क्लिक का बटन दबाऊंगा तो ये सिलेक्शन हो जाएगा। और फिर इस लेयर को नीचे वाले लेयर में लाऊंगा, मैंने इस लेयर को क्लिक करूंगा एक नंबर में और डिलीट या यहाँ पे क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं कीबोर्ड से डिलीट का बटन दबा रहा हूँ तो ये नहीं हो रहा है, ठीक है। तो अब क्या करूँगा, यहाँ पे ये देखो यहाँ क्लियर का ऑप्शन आ रहा है, नहीं आ रहा है, ध्यान से देखना यहीं पे गड़बड़ी ना हो जाए आप लोगों से।
डिलीट दबा रहा हूँ कीबोर्ड से तो ये वाला एरर आ रहा है, देख लो आप ये कौन सा एरर आ रहा है, ठीक है, could not complete file वाला एरर आ रहा है। और यहाँ से जा रहा हूँ तो डिलीट में भी नहीं हो रहा, इस तरफ मैं डिलीट करना चाह रहा हूँ तो इस तरफ में भी हो रहा नहीं है, है ना। तो अब क्या करूँगा, यहाँ पे राइट लेफ्ट क्लिक करूँगा और यहाँ पे रेस्टराइज लेयर पे क्लिक कर दूंगा। अब अगर मैं डिलीट करने जाता हूँ कीबोर्ड से तो क्लियर डिलीट हो गया, हो गया। बिल्कुल ईजी था, इतने आसानी से बताऊँ कि आपको समझ में आना ही चाहिए। अब देखेंगे यहाँ पर ये जो लेयर इसकी ज़रूरत ख़त्म हो गई, इसको हटा के ख़त्म कर दो। अब इसका डुप्लीकेट बनाना है आपको, ठीक है। डुप्लीकेट बनाने के लिए यहाँ से डुप्लीकेट करेंगे या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल जे का बटन दबाएंगे। ये चीज़ मैंने बार बार बताया हुआ है और बता रहे हैं। जे का बटन दबा दिए कीबोर्ड से, डुप्लीकेट हो चुका है। और डुप्लीकेट नहीं दबा पा रहे होंगे तो यहाँ से डुप्लीकेट करेंगे और नंबर दो लेयर डाल के ओके करेंगे तो ये डुप्लीकेट हो गया। अब मैं क्या करूँगा, ये अभी ध्यान से बताया था, ये वाली चीज़ को उठा के लेके आऊँगा अब मैं और ये यहाँ पे छोड़ दूंगा, ठीक है। इसके जो डॉट है यहाँ पे इसको ला के रख दूंगा। अब मैं ये डॉट तो ला दिया, अब वापस यहाँ पे 45 डिग्री और घुमाऊंगा मैं, ये 45, ठीक है। अब मैंने कर दिया ओके। अब हर बार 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 थोड़ी घुमाऊंगा मैं 45 45 डिग्री इसको, इसीलिए क्या करूंगा, कीबोर्ड से कंट्रोल अल्टर शिफ्ट और टी, टाइम वाला टी का बटन दबाऊंगा तो ये बारी बारी सेट हो जाएगा। ये मैंने बार बार दबा के छः बार दबा के इसको डुप्लीकेट कर लिया। ये पूरी लेयर बन के तैयार हो गई। ये अलग अलग लेयर है, देखेंगे आप, है ना, ये अलग अलग लेयर है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने कर लिया, इसको ऐसे हटाना नहीं आपको, ये चीज़ करना है। अब यहाँ तक तो पूरी प्रोग्रेस आपको मैंने दिखा दिया, ये चीज़ हो गई। अब मैं ये फर्स्ट लेयर जो है देखेंगे, अब नंबर कर लेते हैं भाई, ये तीन नंबर कर लेते हैं इसको, ये चार नंबर कर लेते हैं, नंबरिंग कर लेते हैं इस लेयरों को, चार नंबर कर लेते हैं और ये पाँच लेयर कर लेते हैं इसको, पाँच छः और ये सात और ये आठ, ये आठ लेयर का हमारा एक लोगो बनेगा। अब देखेंगे इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, कलर करेंगे। तो कलर करने के लिए यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है, ये पॉपअप होके आ जाएगा। क्या लिखा है, लेयर स्टाइल लिखा है यहाँ पे, ध्यान से देखेंगे। और नहीं तो फिर लेयर में जाएंगे और यहाँ पे लेयर स्टाइल में ब्लेंडिंग ऑप्शन में क्लिक करेंगे, यही बॉक्स ओपन होके आ जाएगा। या फिर यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे ब्लेंडिंग ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो ये भी एक ही बॉक्स, यानी कहीं से भी जाओ सिर पैर एक ही है। तो यहाँ पे डबल क्लिक करके मैं सीधे आपको दिखाऊंगा, यहाँ पे जाऊंगा और ग्रेडियंट्स में ओवरव्यू में और यहाँ पर क्लिक करूंगा एक नया यूनिक लेयर। तो मैं चाहता हूँ ये वाला कलर मेरे को अच्छा लग रहा है, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा रोटेट करना चाहता हूँ, ये ऐसे घुमाना चाहता हूँ, तो ये चक्री को, ये वाली लाइन जो है इसको आगे पीछे करना है तो ये चक्री को आपको घुमाना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ कर लिया मैंने और ये फ़िलहाल तो यहीं तक है ना। अब जूम करके देखूंगा मैं थोड़ा सा, ठीक है। अभी सही है क्या, नहीं, यहाँ तक सही है, ये सही आया। अब इसको कर देता हूँ मैं ओके।
अब ये चीज़ तो हो गई, यहाँ तक मैंने पूरी प्रोग्रेस कर लिया। अब मेरे को ये जो ग्रिड का ये बॉक्सेस दिख रहे हैं इसको हटाना है, तो यहाँ पे क्लिक किया सो में और ग्रिड करके हटा दिए। अब ये होगा क्लियर। अब क्या करना है, ये जो लेयर है, ये लेयर है ये वाला, इसको करेंगे हम कॉपी लेयर स्टाइल। ध्यान से देखना है अपन को, ठीक है। यहाँ पे राइट क्लिक का बटन करेंगे तो ये वाली चीज़ आ जाएगी, सॉरी लेफ्ट क्लिक का ये वाली चीज़ ओपन होके आएगी और यहाँ पे ये चीज़ है कॉपी लेयर स्टाइल, ठीक है। एक बार फिर से बता रहे हैं हम, यहाँ पे क्लिक करेंगे लेफ्ट राइट क्लिक को और यहाँ से देखेंगे कॉपी लेयर स्टाइल लिखा है, इसमें क्लिक कर देंगे और इसको पूरे को कंट्रोल के साथ सिलेक्ट कर लेंगे। कंट्रोल का बटन और शिफ्ट का बटन दबा के सिलेक्ट। अब यहाँ पे पेस्ट लेयर स्टाइल लिख दिया है, यहाँ पर देखेंगे ये पूरे में वैसा ही सेम हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करना, लेयर स्टाइल तो हो गई, लेकिन हमको बारी बारी इसको थोड़ा चेंजेस करना है। जैसे कि आ, ये वाला सबसे पहले ये हो गया, अब नीचे का करेंगे। नीचे का क्या करना है, अपने को थोड़ा चेंज करना है, थोड़ा सा चेंज क्या करना है, ये वाला कलर, ये चीज़ को मिलाना है, ठीक है। <clears throat> ध्यान से देखेंगे, थोड़ी गड़बड़ी हो सकती है तो उसके लिए आपको थोड़ा समझना पड़ेगा, ठीक है। बिल्कुल इजी है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा इजी है। चलो अगर कोई गड़बड़ी होती तो आप मेरे से कमेंट करेंगे तो मैं उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा और बता दूंगा आपको क्या है। ओके कर दिया इसको, यहाँ हमने <clears throat> दोनों लाइनें बन गई। अब देखते हैं ये वाली चीज़ तो बड़ी अजीब अजीब सी लग रही है भाई, क्या बता रहे हो आप, समझ नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, लेयर का खेल है मेन। लेयर में क्लिक करने के बाद मैं इसको चीज़ों को समझाऊंगा आप लोगों को। ये यहाँ पे ये वाला कलर डालता हूँ मैं और इसको थोड़ा सा चेंज करूँगा मैं, यहाँ से इसको घुमाता हूँ, इसको ऐसा कर दूँ क्या, हाँ ठीक है। और देखेंगे ध्यानपूर्वक देखना, कोई भी गड़बड़ी बिल्कुल नहीं होगी। आ, हो सकता है वीडियो लंबा हो, लेकिन आपको एकदम से प्रोफेशनल तरीके से आपको बनाना सिखा देंगे हम लोगों। और ये ओके कर दिया हमने, ये चीज़ हो गई। इसको अब मैं क्या करूँगा, इसको कॉपी करता हूँ, इस नहीं कॉपी वॉपी नहीं करना है, इसको रहने देते हैं हम ऐसे। इस तरफ वाले को भी सेम करना है अपने को, तो यहाँ डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे वैसे ही सेम कर देंगे, वही कलर की लेयर ला देंगे, यहाँ पे ला दिए। और यहाँ से कुछ चीज़ें घुमा देते हैं इसको थोड़ा सा, आ, इसको यहाँ पे 180 डिग्री पे घुमा देता हूँ मैं, तो यहाँ से इधर थोड़ा सा अलग हो जाएगा या अट्रैक्टिव हो जाएगा, ठीक है। इधर करूँगा तो इधर हो जाएगा, नहीं ये सही है, ठीक है। गड़बड़ी होती है, इंसान से ही गड़बड़ी होती है, अब ऐसा नहीं है, होता है, कई सारी चीज़ें नहीं समझ में आती। तो ये फाइनली मेरे को समझ में आ तो गई है, लेकिन क्या है, मैं इसको लाइनों को बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से बना रहा हूँ, एक भी चीज़ छूटना नहीं चाहिए। ओके कर दिया, सेट कर दिया, दो लाइनें हमारी हो चुकी है, एक ये और एक ये। अब ये तीसरा सेट करेंगे। अब हम तीसरा सेट करने जा रहा हूँ मैं, तीसरे को दूसरा कलर देता हूँ, एक नया कलर कौन सा बेहतर है, आ, इसमें ये वाला कलर भी बेहतर है, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा रोटेट करें, अरे गड़बड़ हो गया थोड़ा सा, आ, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पर सेट हो जाएगी। और ये वाली चीज़ पिछले वीडियो में भी चीज़ें बताई है हमने, यहाँ तक सेट और ये ओके कर दिया हमने। अब इस तरफ भी सेम वैसे ही करना है, ठीक है। क्या करना है, इसको कॉपी कर लेते हैं, कॉपी लेयर इस तरफ लेके बारी बारी मैं यहाँ पे करने की पूरी कोशिश कर देता हूँ। अब यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ, इसको ऊपर करके लेके आता हूँ और ये ख़त्म हो जाता है यहीं तक कार्यक्रम ये वाला। हम्म, देखेंगे कुछ चीज़ गड़बड़ हो सकती है, मैं बार बार बता रहा हूँ, बारी बारी ये चीज़ मैं कर रहा हूँ क्योंकि आपको अगर कोई चीज़ ना समझ में आती हो तो आप पूछेंगे तो मैं फाइनली बताने की कोशिश करूँगा। हाँ, ये चीज़ हो गई, लेकिन फिर भी यहाँ पे कहीं ना कहीं गड़बड़ी मेरे को लग रही है, तो मैं चाहता हूँ कि ये थोड़ी सी चेंजेस इसमें हो ही जाए। आ, हाँ, ये चीज़ हो गई और ये ओके कर दिया हमने, ठीक है। अब उसके बाद ये वाला इस तरफ पे जो है इसको भी वैसे ही करूँगा। सारी चीज़ बारी स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ मैं चीज़ें आप लोगों को, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये समझ में नहीं आया और वो समझ में नहीं आया। और हेट फैलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, जिसको समझ में नहीं आता वो अपना काम कर सकते हैं, बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और वीडियो को लाइक कर देना यार, इतनी सारी मेहनत करके आप लोगों को मैं चीज़ें बताता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ अच्छे से अपनी भाषा हिंदी में, तो चाहूँगा मैं कि आप एक लाइक तो कर ही दें। इसकी लेयर स्टाइल कॉपी करके वापस इस तरफ में ले जाके मैं पेस्ट कर दूंगा। ये चीज़ें मैंने बार बार बताया हुआ है, बिल्कुल भी परेशानी नहीं आने को होना। ये चीज़ हमारा कंप्लीट हो गया। अब मैं क्या करूँगा, ये चीज़ तो हो गई। अब मैं यहाँ पे कुछ भी करने के पहले एक छोटी सी चीज़ करूँगा। यहाँ पे कुछ शेडो बनाना चाहता हूँ मैं, थोड़े से शेडो बनाऊँगा मैं। कैसे बनाऊँगा, इसमें क्लिक करके देखता हूँ, देखेंगे। अब इस इन बॉक्सेस को, इन कर्सर को थोड़ा सा ऊपर कर देंगे ताकि लेयर थोड़े छोटे हो जाए। एक दो तीन चार आठ हो गए। अब मैं यहाँ पे एक लेयर बनाता हूँ न्यू। यहाँ से गए न्यू लेयर में क्लिक करेंगे तो कंट्रोल शिफ्ट एन का बटन से भी एक न्यू लेयर बन जाएगा, या फिर यहाँ पे एक बॉक्स है इसमें भी क्लिक करेंगे तो न्यू बन जाएगा। ये बन गया, ठीक है। ये, हम्म, ये लग, रख देता हूँ डार्क, डार्क ब्लैक, ब्लैक ये नाम से रख दिया और ओके कर दिया। अब इसको मैं रख देता हूँ यहीं पे, ऊपर पे, सबसे ऊपर पे रखूँगा। और फिर यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, कंट्रोल का बटन प्रेस करके रखना है और यहाँ पर एक आइकॉन सा छोटा सा, इसमें क्लिक करना है तो ये चीज़ सिलेक्ट हो जाएगी। और यहाँ पर मैं ब्लैक वाला कुछ चीज़ें चलाऊंगा, ब्लैक वाला थोड़ा सा आ, कलरिंग करूँगा। ये चीज़ हो गई। अब ये यहाँ तक चला दिया मैंने। फिर सेकेंड वाले में भी सेम वैसे ही करूँगा, सेकेंड वाले में भी सेम ऐसे ही कर रहा हूँ मैं, ध्यान से देखेंगे आप तो आपको समझ आ जाएगा। फिर थर्ड वाले में भी सेम वैसे ही करूँगा मैं, ठीक है, ये चीज़ किया। अब फोर्थ वाले में भी सेम वैसे ही करूँगा मैं, और फिर फिफ्थ, और बारी बारी सारों को मैं ऐसे ही करने वाला हूँ, ठीक है। और सिक्स के बाद सेवन में भी करूँगा, सिक्स के बाद सेवन में, ये सिक्स के बाद सेवन में कर देता हूँ मैं, और एट में भी वैसे ही करूँगा। सेवन में नहीं किया मैंने, वो थोड़ा मेरा मिस्टेक है। और ये सेवन में क्लिक करके ये चीज़ हो गई। और यहाँ पर देखेंगे आप लगभग ये हमने कंप्लीट कर लिया है। देखेंगे ये एक नया लेयर, यूनिक लेयर बन चुका है। इसको थोड़ा सा ओपेसिटी इसकी कम करके मैं इसको आ, इतना कर देता हूँ। हाँ, और इस चीज़ को मैं कर दूंगा यहाँ पे मल्टीपल में कर दूंगा क्लिक, या फिर आ, हाँ मल्टीपल ही ठीक है मेरे को लगता है, या फिर ओवरले में रख देता हूँ। नहीं ओवरले नहीं, मल्टीपल ठीक है। मल्टीपल में क्लिक करके रख दिया, अब हो चुका है। अब एक और एक लेयर बनाऊंगा जो कि वाइट वाला बनाऊंगा मैं। तो यहाँ से लेयर में गए, न्यू में क्लिक किया और ये वाइट लिखने की बजाय मैं डब्लू टू लिख देता हूँ, ताकि मेरे को थोड़ा सा, मैं जो चीज़ करता हूँ उल्टी पुल्टी करते रहता हूँ, कुछ भी चीज़ें गड़बड़ करता हूँ। अब मैं यहाँ पे वाइट वाला शेडो थोड़ा सा चलाऊंगा इसमें, एक सॉरी डार्क मेरा मिस्टेक है, यहाँ से कलर बदलेंगे हम, ये वाला वाइट रखेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा चलाएंगे एक नंबर दो नंबर का, ठीक है। अब उसके बाद नंबर टू में भी सेम वैसे ही करना है, है ना, ध्यान से देखेंगे। नंबर थ्री में भी लगभग सेम ही है। नंबर फोर, ये कोई वो नहीं है, ये सिर्फ ट्यूटोरियल है, ये चीज़ मेरा काम है सिखाने का। ये नंबर फाइव आप लोगों को करना है प्रैक्टिस, ठीक है। नंबर सिक्स और नंबर सेवन और यहाँ पर नंबर एट में भी वैसे ही हम कर देंगे। तो बारी बारी ये चीज़ों को हमने यहाँ पर समझाने की कोशिश किया आप लोगों को। अब अगर नहीं समझ में आता है तो इसमें फिर से हम बताने की कोशिश करेंगे। और नंबर सिक्स में थोड़ा सा कम है, इसको थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ। ये तो ये भी चीज़ हो गई। देखो वाइट वाला भी हमने बना लिया है और यहाँ पे थोड़ा सा इरेज इधर से कर देते हैं, यहाँ गड़बड़ हो गया है, ठीक है। तो देख लेंगे आप, यहाँ से मैंने लगभग सारी चीज़ें कर ली है। अब ये वाइट वाला भी हो गया, ब्लैक वाला भी हो गया। अब ये लोगो कंप्लीट तैयार हो चुका है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कुछ चेंजेस और करने में को सुधार, जैसे कि अब इसको मैं पूरों को कर दूंगा लॉक, डब्लू को, इसको नहीं, इसको छेड़छाड़ नहीं करना है हमको, ठीक है। ये कलर में थोड़ा सा लाइट कलर है तो इसको नॉर्मली रखने दो और थोड़ी सी ओपेसिटी कम कर दो, बस इतनी पर्याप्त है। अब ये दोनों लेयर को कर देते हैं हम लॉक, ठीक है, मर्ज कर दिया। अब ये सारे जो लेयर है इनको भी मर्ज कर दूँ क्या? बिल्कुल। तो मर्ज करने की बजाय मैं इसको स्मार्ट कन्वर्ट ऑब्जेक्ट में कर देता हूँ क्लिक। तो उसमें क्या होगा कि पूरों को स्मार्ट ऑब्जेक्ट में क्लिक कर दूंगा मैं। नहीं अभी नहीं, अभी स्मार्ट ऑब्जेक्ट में क्लिक करने का टाइम नहीं आया है। ये चीज़ को थोड़ी सी छोटी कर लेता हूँ मैं, और ध्यान से देखेंगे थोड़ा सा लंबा जो है ट्यूटोरियल, लेकिन बेहतर होगा। फिर यहाँ पे स्मार्ट ऑब्जेक्ट में डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे ड्रॉप शेडो का एक ऑप्शन है, यहाँ से मैं इसको पंद्रह कर दूंगा, थोड़ा सा शेडो यहाँ पे दे रहा हूँ पीछे में मैं, ठीक है, लेकिन दिख नहीं रहा होगा, कम दिखेगा वो। फिर उसके बाद डबल क्लिक वापस करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन है एम्बॉस का, इसमें क्लिक करके थोड़ा सा मैं इसको एम्बॉस करना चाहता हूँ और ये चीज़ हो गई थोड़ी सी बेहतर। और यहाँ से ये वाली चीज़ को थोड़ा कम कर देता हूँ और ठीक है, डाउन अप और ये अप, ठीक है, स्मूथ, ये चीज़ ऐसे तो नहीं करनी चाहिए पर इतना ठीक है। हाँ ये ठीक है, थोड़ा सा अपने हिसाब से मैचिंग कर लेंगे, बाकी पर्सनली मैं इतना कर रहा हूँ। ओके कर दिया। अब ये ठीक है, यहाँ तक हो चुका है, शेडो भी डाल दिया हमने, ये कंप्लीट लोगो बन चुका है। लेकिन अब इसको डबल क्लिक करके लॉक खोलेंगे और यहाँ डबल क्लिक करके वापस इसमें आएंगे और फिर यहाँ पर कुछ चीज़ें सेट करेंगे, जैसे कि ये ये वाली चीज़ सेट कर दिया और यहाँ पर ये क्लिक करके इसको आगे कर देंगे, इसको थोड़ा कम करेंगे और इसकी कुछ सेटिंग को थोड़ा चेंजेस करेंगे और यहाँ पे क्लिक करके इसको डार्क को थोड़ा सा कम कर दूंगा मैं। हम्म, ये ओके कर दिया, ये मेरे को बेहतर लग रहा है और ये मैंने फाइनली ओके कर दिया। अब इसको मैं डुप्लीकेट करूँगा, क्यों करूँगा ये भी बताता हूँ। डुप्लीकेट करने के पहले एक नया लेयर ले लूँगा, फिर से वापस मैं यहाँ पे एक नया लेयर लिया और यहाँ पे एक बी वाला बॉल बटन दबा के यहाँ एक छोटा सा, नहीं वाइट वाला बनाएंगे हम, छोटा सा एक ये ब्लैक वाला डब्बा बना दिया और यहाँ से मैं इसको थोड़ा छोटा करके यहाँ एक शेडो बनाऊंगा ताकि ऐसा ना लगे कि ये शेडो यहाँ पे है ही नहीं है। और ये चीज़ शेडो बन के तैयार हो गई हमारी। और यहाँ पर इसको थोड़ा सा ओपेसिटी कम करके रख दूंगा, ये ओपेसिटी इतनी कम कर दिया मैंने और बस ये फ़िलहाल ये चीज़ हो गई कंप्लीट। और फिर क्या करूँगा मैं, इस लेयर को लूँगा कहाँ, एक नीचे लेयर लूँगा, यही वाली चीज़, और उसके साथ इसको एक सौ ये वर्टिकल में क्लिक करके रख दूंगा और फिर यहाँ पर क्लिक करूँगा मैं, एक बॉक्स है, देखेंगे ध्यानपूर्वक देखेंगे, यहाँ एक बॉक्स अप बना हुआ है, एड टू मास्क लेयर में क्लिक करके इसमें क्लिक रखूँगा मैं, इसमें क्लिक रखूँगा और जी का बटन दबा के यहाँ से मैं थोड़ा सा इसको खींच दूंगा तो ये थोड़ा डल हो जाएगा, ठीक है, ये थोड़ा डल हो गया। और नहीं सॉरी मेरा मिस्टेक है, ये डल हो चुका है थोड़ा थोड़ा और इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी और कम कर दूंगा इस लेयर की, ठीक है, तो ये चीज़ हो गई कम और ये फ़िलहाल इतना है। अब उसके बाद में ये चीज़ तो हो गई कंप्लीट, इस लेयर को लॉक कर लूँगा मैं, ये चीज़ हो गई कंप्लीट और फिलहाल ये हो गई। अब यहाँ पे मैं एक टाइटल लिख दूंगा, टेक्स्ट, जो कि बेहतर होगा। हो सकता है कुछ चीज़ें छोड़ा हूँ मैंने, लेकिन पूरी कोशिश रही कि आपके सामने दिखाया मैंने, कोई भी चीज़ कट नहीं किया है, तो सारी चीज़ें लगभग बेहतर होगी। अब देखेंगे यहाँ थोड़ा लोड ले रहा था, अब यहाँ एक लोगो का वो बना देते हैं। हम्म, कौन सा कलर ले लूँ, ये वाला ठीक रहेगा क्या? हम्म, हाँ ठीक है, ये वाला कलर बेहतर है।
तो यहाँ पे लोगो लिख देते हैं। थोड़ा सा ट्यूटोरियल लंबा हो गया, लेकिन इसमें बात यह है कि आपको एक एक चीज़ें बेसिक से लेके एडवांस तरह की चीज़ें मैंने यहाँ बताने की पूरी कोशिश की है, इसलिए यहाँ पर ये लोगो ट्यूटोरियल थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो गया। बाकी देखता हूँ मैं, आ, आगे से कोशिश रहेगी कि थोड़ा सा जल्दी करें हम। ये लोगो लिख दिया हमने, आ, कैप्स लॉक में लिख देता हूँ मैं, ठीक है। ये लोगो लिख दिया और ये चीज़ हो गई हमारी कंप्लीट। और यहाँ पर एक शेडो डाल देता हूँ मैं, स्टाइल में जाके ड्रॉप शेडो में क्लिक करूँगा, ये शेडो आ गया। और एक शेडो डालना है मुझको। ये जो लॉक किया था हमने, सॉरी ये वाला जो शेडो था इसको कॉपी करके यहाँ पे क्लिक कर दूंगा और इसको थोड़ा सा छोटा कर दूंगा, थोड़ा नहीं बहुत छोटा कर दूंगा। ये छोटा कर दिया, अभी लग रहा है मेरे को बेहतर। अब आगे और भी चीज़ें करना चाहते हो आप तो यहाँ पे कर सकते हो। तो ये फ़िलहाल चीज़ें यहाँ तक हो चुकी है, कम्प्लीटली लोगो बना के हमने यहाँ पे तैयार कर लिया। अब देखेंगे अगर आप, अब अगर आप इसको ले जाना चाहते हैं पीएनजी में, तो क्या करेंगे, इसमें ग्रुप में क्लिक कर देंगे, स्मार्ट ग्रुप, जी का बटन दबा देंगे कीबोर्ड से, सॉरी यहाँ पे नहीं ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन है, ये ग्रुप। तो यहाँ से ये चीज़ों को उठा के ऐसे, सॉरी मेरा मिस्टेक है, यहाँ से कम्प्लीटली यहाँ तक की, की चीज़ों को आपको लोगो का वर्ड छोड़ के और ये फाइल को छोड़ के, ये कौन सी फाइल है, हम्म, ये दोनों फाइल को छोड़ के ये सारी फाइलों को आपको ग्रुप में कर लेना होगा। अब यहाँ से इसको ले जा सकते हैं। ये मेरा मिस्टेक थोड़ा सा है, मैं कंट्रोल ई का बटन दबा देता हूँ, लेयर लॉक ही कर देता हूँ ताकि आपको कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। डब्लू का भी बटन दबाऊंगा तब ये लेयर उठेगी, हाँ, और इन लोगों को भी लॉक कर लूँगा। तो ये चीज़ हो गई, कंप्लीट लोगो तैयार हो गया हमारा। और देखेंगे एक प्रोफेशनल तरीके से हमने बहुत ही आसानी से Photoshop का उपयोग करके ट्यूटोरियल में आपको लोगो कैसे बनाना है वो चीज़ें बताई है, और ऐसा लोगो बनाना Photoshop में संभव है ये हमने साबित कर दिया है, क्योंकि कई सॉफ्टवेयरों में नहीं बन सकते बोलते हैं, तो ये चीज़ दावा करते हैं लोग, तो हम वो नहीं चाहते। हम अच्छे से डिज़ाइन करके बहुत ही बेसिक तरीके से और एडवांस लेवल की चीज़ को ईजी वे में कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आज के इस टॉपिक में मैंने आपको बताया है। तो आज का ये वीडियो आप सभी लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें। हम मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और तब तक के लिए Jai Bhim.